तो इस बीच नजर डालते हैं फटाफट खबरों का। सीएम मनोहर लाल ने केंद्रीय जल संसाधन मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत से मुलाकात की। इस दौरान केंद्रीय जल शक्ति राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया भी मौजूद रहे। गजेंद्र सिंह शेखावत ने ट्वीट कर मुलाकात की जानकारी दी। लिखा कि जल से जुड़े विशेष विषय पर एसवाईएल की प्रगति पर रायशुमारी हुई है। सीएम खट्टर अनुभवी और लोगों को और सभी मुद्दों पर जनहित को प्रथम प्राथमिकता देते हैं। केंद्र गृह मंत्री से मुलाकात के बाद सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट किया, लिखा कि उन्हें किसान आंदोलन में बढ़ रही हिंसात्मक और अनैतिक घटनाओं, विशेषकर महिलाओं के साथ हो रही घटनाओं के बारे में बताया। सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट किया कि ये हिंसात्मक और अनैतिक घटनाएं अत्यंत चिंताजनक हैं, इनका स्थानीय विरोध भी हो रहा है। हरियाणा सरकार कानून और व्यवस्था को किसी भी स्थिति में बिगड़ने नहीं देगी। सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट कर रानी लक्ष्मीबाई को नमन किया है। लिखा कि देश की स्वतंत्रता के लिए किया गया उनका संघर्ष सदियों तक हमें मातृभूमि की रक्षा के लिए प्रेरित करेगा। पूर्व सीएम हुड्डा ने ट्वीट कर रानी लक्ष्मीबाई को श्रद्धांजलि दी। लिखा कि अंग्रेजी हुकूमत को नाको चने चबाने वाली वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई के बलिदान दिवस पर उन्हें नमन। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कुमारी शैलजा ने ट्वीट कर लिखा कि शौर्य और स्वाभिमान के साथ अंग्रेजी शासन का सामना करने वाली अमर बलिदान वीरांगना झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को नमन। सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट कर महिला हॉकी टीम को टोक्यो ओलंपिक में सिलेक्शन के लिए बधाई दी और आगे के लिए शुभकामनाएं भी दी। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने ट्वीट कर सरकार पर तंज कसा है। लिखा कि मोदी सरकार के विकास का ये हाल है कि अगर किसी दिन पेट्रोल डीजल के दाम ना बढ़े तो ज्यादा बड़ी खबर बन जाती है। सरकारी तेल कंपनियों ने फिर पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी की है। पेट्रोल के भाव में सत्ताईस पैसे प्रति लीटर और डीजल की कीमतों में अट्ठाईस पैसे बढ़ाए। बढ़ोतरी के बाद दिल्ली में पेट्रोल की कीमत बढ़कर छियानवे रुपये तिरपन पैसे प्रति लीटर हो गए। डीजल के भाव में आई तेजी के बाद दिल्ली में डीजल का रेट सतासी रुपये उनहत्तर पैसे प्रति लीटर तक पहुंच गया। देश में कोरोना मामलों में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। चौबीस घंटे में बासठ हजार से भी ज्यादा नए केस सामने आए, वहीं एक हजार पाँच सौ नब्बे मरीजों की मौत। दूसरी लहर के बीच अब देश में एक्टिव केस सात लाख से भी ज्यादा कोरोना मरीजों के ठीक होने की रिकवरी रेट में बढ़त देखने को मिली है। चौबीस घंटे में अट्ठासी हजार मरीज रिकवर हुए।
महाराष्ट्र में कोरोना के केस लगातार कम हो रहे हैं। एक दिन में महाराष्ट्र में कोरोना के 9,830 नए मरीज मिले हैं, जबकि 5,000 कोविड मरीज ठीक हुए, 636 मरीजों की जान चली गई। दिल्ली में 24 घंटे में एक सौ अट्ठावन से भी ज्यादा नए केस मिले, 10 मरीजों ने दम तोड़ दिया। दिल्ली में अब 2000 से भी ज्यादा एक्टिव केस। प्रदेश में कोरोना के 232 नए मामले सामने आए। 24 घंटे में 38 लोगों की जान चली गई, 546 से भी ज्यादा मरीज ठीक हुए, अब एक्टिव केस 3000 से ज्यादा। कैथल में दुकानदारों का कहना है कि अभी कोरोना संक्रमण का खतरा टला नहीं है, ऑड इवन नियमों को लागू करने की जरूरत है। प्रदेश में कोरोना का कहर कम होने पर ऑड इवन नियम हटा दिया गया और सभी दुकानें खोलने की अनुमति दी गई। दुकानदारों को अभी भी मंदी की मार झेलनी पड़ रही है। दुकानों पर ग्राहक ना के बराबर आ रहे हैं। दुकानदारों का कहना है कि ऑड इवन लागू कर सुबह 9 बजे से दोपहर 3 बजे तक दुकानों को खोलने का समय रखना जाना चाहिए। आईएमए के आह्वान पर जींद के निजी अस्पतालों में ओपीडी सेवाएं बंद रही। इलाज के दौरान डॉक्टरों पर हिंसात्मक घटनाओं के विरोध में डॉक्टर हड़ताल पर हैं। हड़ताल के दौरान आप, आपत, आपातकालीन सेवाएं जारी रहेंगी। वहीं डॉक्टर्स ने सरकार से कानूनी बनाने की मांग की है और बाबा रामदेव के बयानों का भी विरोध जताया है। कहा है कि अपनी दवाई बेचने के लिए वे ऐसे बयान दे रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को लेकर पलवल में जिला प्रशासन की तरफ से तैयारियां और जरूरी प्रबंध किए गए हैं। निर्धारित प्रोटोकॉल के मुताबिक 50 जगहों पर योग रिहर्सल कार्यक्रम किए गए। आयुष विभाग के डॉक्टर ने लोगों से अपील की है कि योग से जुड़े और स्वास्थ्य का लाभ उठाए। जिले में 21 जून को 50 जगहों पर योग किया जाएगा। ऑनलाइन भी लोग योग कार्यक्रम में जुड़ेंगे। कुरुक्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की तैयारियों की शुरुआत हो गई है। पतंजलि से जुड़े लोग और योग शिक्षक निर्धारित स्थल पर पहुंचे और योगाभ्यास किया। थानेसर के एसडीएम ने बताया कि सरकार ने मिले दिशा निर्देश के तहत प्रशासन 20 जून तक तैयारियां करेगा, जबकि 21 जून को फाइनल कार्यक्रम होगा। स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल के तहत योग दिवस की प्रैक्टिस की जा रही है। गृह मंत्री अनिल विज ने की बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात। अनिल विज ने कहा कि बीजेपी अध्यक्ष के साथ थी रूटीन मुलाकात। इनेलो नेता अभय चौटाला ने कहा कि हरियाणा में लॉकडाउन के दौरान शराब घोटाला, रजिस्ट्री घोटाला, धान घोटाला हुआ है। शराब और रजिस्ट्री घोटाले में कई अफसरों के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश की गई, लेकिन किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। अंबाला की मेयर शक्ति रानी शर्मा ने मानसून की तैयारियों को लेकर निगम कमिश्नर के साथ जल भराव की समस्या को लेकर चर्चा की है, ताकि बारिश के मौसम में अंबाला की जन जनता को जल भराव की समस्या से परेशान ना होना पड़े।
मेयर शक्ति रानी शर्मा लगातार अलग अलग इलाकों का दौरा कर रही है और अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी दे रही है ताकि अम्बाला वासियों को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। इस दौरान मेयर शक्ति रानी शर्मा ने कहा है कि ड्रेन और नालियों की सफाई का काम किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने कहा है कि शहरवासियों को बेहतर सुविधा देना हमारा मकसद है। कोरोना को लेकर मेयर शक्ति रानी शर्मा ने कहा है कि लगातार अंबाला शहर में सैनिटाइजेशन का काम किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने कहा है कि लोगों में जागरूकता के कारण लोगों कोरोना के केस में कमी आई है, इसीलिए लगातार लोगों को जागरूक करने का तमाम प्रयास किया जा रहा है। स्कूल खोलने की मांग को लेकर पानीपत में प्राइवेट स्कूल संघ के बैनर तले प्राइवेट स्कूल संचालकों ने लघु सचिवालय पहुंचकर सरकार के नाम ज्ञापन सौंपा। निजी स्कूल संचालकों का कहना है कि जिस तरह से दुकानें, बाजार और उद्योग खुले हैं, स्कूलों को भी खोल देना चाहिए। टीचर्स ने कहा है कि वो सरकार की हर गाइडलाइंस का पालन करेंगे। यूपी हरियाणा सीमा विवाद को हल करने के लिए एक बार फिर से पायलट प्रोजेक्ट के तहत यमुना नदी में 70 फीट की पिलर्स लगाए जा रहे हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि पिलर्स लगाने के बाद विवाद का स्थायी हल हो जाएगा। हरियाणा और उत्तर प्रदेश के बीच उलझे सीमा विवाद के सबसे ज्यादा मामले करनाल, पानीपत, सोनीपत, फरीदाबाद और पलवल जिले में है। दोनों राज्यों के बीच सीमा निर्धारण के लिए कई बार योजनाएं तैयार की गई। विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने पंचकुला सेक्टर पाँच आरटीए ऑफिस में छापा मारा और अधिकारियों की क्लास लगाई। कहा कि चेकिंग व्यवस्था को दुरुस्त किया जाए और ओवरलोडेड वाहन चालकों पर कार्रवाई की जाए। ज्ञानचंद गुप्ता ने कहा है कि उन्हें लगातार शिकायत मिल रही थी कि हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगाने के लिए पंचकुला में सात सौ रुपये वसूली किए जा रहे हैं। इसको लेकर वो ट्रांसपोर्ट कमिश्नर और ट्रांसपोर्ट मंत्री से मिलेंगे। ज्ञानचंद गुप्ता ने ट्रांसपोर्ट विभाग के अधिकारियों से जानकारी ली है कि उन्होंने एक महीने में कितने वाहनों के चालान काटे हैं जो ओवरलोडेड थे। अधिकारियों ने बताया कि करीब 150 ओवरलोडेड वाहनों के चालान काटे गए। सोनीपत में नगर निगम की लापरवाही के चलते आर्यनगर के लोग गंदा पानी पीने को मजबूर है। तीन साल से लोग अधिकारियों के दफ्तरों के चक्कर काट रहे, लेकिन आश्वासन के अलावा उन्हें कुछ नहीं मिलता। लोगों का कहना है कि गंदे पानी पीने के कारण परिवार में बच्चे बीमार पड़ रहे हैं, लोगों को एलर्जी हो रही है और लोग पैसों में पानी खरीद कर पीने को मजबूर हैं। पलवल में नागरिक अस्पताल में कोविड वैक्सीनेशन का कार्य सुचारू रूप से चल रहा है। जिले में अभी तक दो लाख पचपन हजार पाँच सौ पैंतालीस लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। वैक्सीन को लेकर लोगों में भी उत्साह देखने को मिल रहा है। रादौर में देखरेख के अभाव में लाखों रुपए की लागत से तैयार किए गए व्यायामशालाओं की हालत दयनीय हो रही है। यहाँ कोई भी प्रशिक्षक नियुक्ति न किए जाने के चलते भी लोग नहीं आ रहे हैं। लोगों ने व्यायामशालाओं की हालत के लिए अधिकारियों को जिम्मेदार ठहराया। कहा है कि व्यायामशालाओं में ना तो कोई योग टीचर तैनात किया गया और ना ही रखरखाव को लेकर जिम्मेदारी तय की गई है।
खंड विकास एवं पंचायत अधिकारी का कहना है कि व्यायामशालाओं की साफ सफाई करवा दी जाएगी। प्रशासनिक की नियुक्ति के लिए आयुष विभाग को पत्र लिखा गया है, जल्द मिल जाएगा। कैथल में नगर परिषद हाउस की मीटिंग को लेकर कार्यकारी प्रधान और कार्यकारी अधिकारी एकमत नहीं हो पा रहे हैं, जिसके चलते होने वाली मीटिंग होगी या नहीं उस पर असमंजस की स्थिति बनी हुई है। कार्यकारी प्रधान मीटिंग की ऑफिशियल सूचना और एजेंडा पार्षदों तक ना भेजने पर नाराज है, कहा है कि इसे लेकर कार्रवाई की जाएगी। पानीपत के समलाखा में बिजली विभाग की लापरवाही के चलते खंभे पर चढ़कर काम कर रहे दो कर्मचारी करंट की चपेट में आ गए, जिसमें से 22 वर्षीय कर्मचारी की मौके पर ही मौत हो गई। लोगों ने बिजली विभाग पर लापरवाही के आरोप लगाए, कहा है कि परमिट लेकर काम किया जा रहा था, लेकिन पावर हाउस ने बिजली चालू कर दी और दो लाइनमैन, जेई और ठेकेदार समेत चार के खिलाफ केस दर्ज किया गया। हरियाणा विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने पंचकुला वासियों को कई सौगात दिए, जिसकी शुरुआत शहीद मेजर संदीप सांकला मेमोरियल चौक से की गई और 10 बसों को हरी झंडी दिखाई गई। पंचकुला को हरा भरा और साफ सुथरा बनाने के मकसद से सेक्टर 14 में स्वच्छ भारत मिशन के तहत नए प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया गया और लोगों से कपड़े के बैग यूज करने का आह्वान किया गया। ज्ञानचंद गुप्ता ने बताया कि जिन 10 नई बसों की शुरुआत की गई है, ये पंचकुला की लोकल बसें हैं। ये सेवा रात 9 बजे तक मुहैया करवाई जाएगी। साइबर सिटी के पटौदी इलाके में चार वर्षीय मासूम की गोली मारकर हत्या का मामला सामने आया है। चार हथियारबंद युवकों ने परिवार पर जानलेवा हमला बोलते हुए पहले घर के आंगन में खेलते चार वर्षीय मासूम को गोली मारकर उसके बाद उसके घर से थोड़ी दूर पर बैठे पिता को भी गोली मारी। एसीपी क्राइम के मुताबिक दोनों को रेवाड़ी के ट्रॉमा सेंटर में भर्ती करवाया गया, जहां बच्चे की मौत हो गई है। वहीं पिता का इलाज लगातार जारी है। रोहतक के गांव लाठोद में प्लॉट की दीवार निर्माण को लेकर फौजी के मकान पर पेट्रोल बम से हमला किया गया। पेट्रोल बम के हमलों में फौजी का दिव्यांग भाई और उसके पिता बुरी तरह से झुलस गए। साइबर सिटी में मामूली विवाद के चलते पत्नी द्वारा पति की हत्या का मामला सामने आया। मामला ज्योति पार्क इलाके का है। दोनों के बीच घरेलू बात को लेकर विवाद इतना बढ़ा कि पत्नी ने पति की चाकू से हत्या कर दी। एसीपी क्राइम के मुताबिक पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर आगे की तफ्तीश शुरू की। टिकरी बॉर्डर पर किसान आंदोलन में शामिल होने आए लोगों ने एक व्यक्ति को जिंदा जला दिया है। एक निजी अस्पताल में जाते वक्त उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। मृतक की पहचान कसार गांव निवासी मुकेश के रूप में हुई है। मुकेश रोजाना की तरह शाम के समय आंदोलनकारी किसानों के पास गया था। किसान आंदोलन में शामिल होने आए जिंद के चार लोगों के पास बैठकर पहले तो शराब का सेवन किया, बाद में उसकी आरोपी के साथ किसी बात को लेकर कहासुनी होगी, जिसके बाद आरोपी ने उस पर तेल छिड़क कर आग लगा दी। महेंद्रगढ़ में ऑटो मार्केट में बीएसएनएल टावर के साथ दुकानों पर बने चौबारों की नगरपालिका प्रशासन की तरफ से खुली बोली लगाई गई। 20 चौबारों के लिए लगी हुई बोली में तिहत्तर लोग शामिल हुए।
चौबारों की लगी खुली बोली के दौरान सबसे बड़ी बात ये रही कि किसी भी चौबारे की बोली 10 लाख रुपए से कम नहीं रही। ऐसे में नगरपालिका के खजाने में तो लाखों रुपया आया है और साथ ही प्रति माह किराए के रूप में भी इनकम बढ़ेगी। इस बोली में डीसी की ओर से नियुक्त नगर परिषद नारनौल के एक्सआईएन अंकित वशिष्ठ की देखरेख और नप्पा सचिव प्रदीप कुमार की मौजूदगी में 20 चौबारों के लिए चली बोली में तिहत्तर से अधिक लोग शामिल हुए। पुरानी रंजिश के चलते रेवाड़ी गांव के कुछ लोगों ने बाप बेटे पर हमला कर दिया। हमले में पिता की हालत गंभीर है, वहीं बेटे की गोली लगने से मौत हो गई। सभी आरोपी वारदात को अंजाम देने के बाद मौके से फरार हो गए। शिकायत के आधार पर पुलिस मामले की गंभीरता से जांच में जुटी हुई है। घटना गुरुग्राम के खलीलपुर क्षेत्र की है। नरवाना के बिरबाल बिरबल नगर शास्त्री नगर में पिछले छह महीने से पानी की एक बूंद भी नहीं आती है। ना पानी देने का कोई समय निश्चित है। लोगों को पानी के बिना काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पीने के पानी की किल्लत को लेकर लोगों का गुस्सा फूट पड़ा है और लामबंद लोग नगर परिषद कैलाश सिंगला के नेतृत्व में जन स्वास्थ्य विभाग कार्यालय पहुंचे और विभाग सहित अधिकारियों के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। सिरसा में कोरोना संक्रमण पर पूरी तरह से अंकुश लगाने के लिए वैक्सीनेशन अभियान जारी है। जिले में अब तक दो लाख बानवे हजार पाँच सौ इकतालीस लोगों को वैक्सीन लगाई गई। सिरसा जिला वैक्सीनेशन को लेकर प्रदेश में छठे पायदान पर पहुंच चुका है। स्वास्थ्य विभाग ने किया स्लॉट खुलने का समय निर्धारित, अब हर रोज शाम आठ बजे खुलेगा स्लॉट। सरकार को पिछले दिनों भेजे गए मुसनौता की पहाड़ियों में बांध बनाने के प्रस्ताव की सरकार ने प्रशासनिक स्वीकृति जारी कर दी है। इसके लिए पाँच करोड़ अठारह लाख रुपए की बजट राशि की स्वीकृति कर दी गई। नांगल चौधरी के विधायक अभय सिंह यादव ने कहा है कि ये परियोजना नांगल चौधरी के पहाड़ी क्षेत्र के लिए एक बड़ा उपहार साबित होगी। इससे न केवल आसपास के गांव का जल स्तर रिचार्ज करने में मदद मिलेगी, आपूर्ति इस पहाड़ी क्षेत्र में हरियाली का एक नया उद्देश्य जुड़ेगा। कालनवाली के व्यापारी के पास 90 करोड़ का बिजली का बिल सामने आया है। व्यापारी ने बताया कि उसकी श्री गणेश राइस इंडस्ट्री के नाम से बिल और उसका बिजली का बिल 90 करोड़ से ज्यादा। व्यापारी राकेश कुमार ने बताया कि रूटीन में सीजन के समय 5 से 6 लाख का बिल आता था, लेकिन अब 90 करोड़ से अधिक का बिल आया है। गोहाना स्वास्थ्य विभाग की ओर से कोरोना संक्रमण रोकने के लिए उठाए गए कदम लोगों के लिए राहत देने वाला साबित हो रहा है। गोहाना मेडिकल विभाग द्वारा अलग अलग कॉलोनियों में वैक्सीनेशन के कैंप लगाकर 18 से ज़्यादा उम्र के सभी लोगों को वैक्सीन की दूसरी डोज दी गई।
गुरुग्राम में जल्द रूस की कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक का ट्रायल शुरू हो जाएगा। इसके लिए गुरुग्राम स्वास्थ्य विभाग की तरफ से तैयारियां पूरी कर ली गई। गुरुग्राम के एक निजी अस्पताल में भी अलग से अगले दो से तीन दिन में स्पुतनिक का ट्रायल शुरू हो जाएगा, जिसके बाद हरियाणा समेत गुरुग्राम को भी जल्द ही स्पुतनिक वैक्सीन मिलेगी। मंडी डबावली में चौटाला रोड स्थित गोल्ड लोन कार्यालय में एक युवती तीन घंटे तक बंधक रही। परिजनों ने बताया कि पीड़ित ने 25 मार्च को उपरोक्त कंपनी के पास गोल्ड गिरवी रखकर पैंतालीस हजार रुपए का लोन लिया था। शिक्षा विभाग द्वारा बच्चों को किताबों की जगह खातों में राशि डालने के फैसले का अध्यापक संगठन ने विरोध किया है। शिक्षा विभाग द्वारा पहले से आठवीं कक्षा तक के बच्चों को इस बार की किताबें दिए जाने की बजाय उनके खाते में राशि डालने का फैसला लिया गया। सांसद धर्मवीर सिंह ने कहा है कि भिवानी महेंद्रगढ़ संसदीय क्षेत्र में करीब एक हजार करोड़ की लागत से बन रही है सड़कें, जल्द होगा काम पूरा। धर्मवीर सिंह ने कहा है कि रोहतक रोड स्थित निनान से हांसी रोड तक शहर के चारों ओर 450 करोड़ की लागत से बनाई गई बाईपास। गुरुग्राम बरसात में जलभराव की समस्या के निदान को लेकर किए जा रहे उपायों का गुरुग्राम महानगर विकास प्राधिकरण के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सुधीर राजपाल ने विस्तार से रिपोर्ट प्रस्तुत की। राज जल भराव की समस्या के जल्द समाधान के लिए इस बार क्विक रिस्पांस टीम बनाई गई है, जिसके पास मशीन और मोबाइल पंप आदि मौजूद होगा। गुरुग्राम में अलीगढ़ पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। मदन कालिया के गुरुग्राम स्थित अवैध शराब का मटेरियल बनाने की पैकेट पकड़ी गई। करनाल में पश्चिमी यमुना नहर से 26 वर्षीय युवक का शव मिला। तीन दिन से गांव नगला से युवक लापता था। हांसी नगर परिषद कार्यालय में कोविड फंड के गलत इस्तेमाल करने के मामले को लेकर सीएम फ्लाइंग जांच के लिए पहुंची। झज्जर में लिंग जांच के जाल में फंसाकर मोटी रकम ऐंठने के चक्कर में एक गिरोह स्वास्थ्य विभाग के शिकंजे में फंस गया। रोहतक के गांव सोमान में बाइक पर सवार होकर आए तीन युवकों ने घर में बैठे तीन युवकों पर धुआंधार फायरिंग कर दी। बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता अक्षय कुमार कश्मीर पहुंचे। इस दौरान जम्मू कश्मीर पुलिस के जवानों के साथ ही बीएसएफ के अधिकारी भी मौजूद रहे। अक्षय कुमार ने नीरू गांव में स्कूल भवन के निर्माण के लिए एक करोड़ रुपए दिए। अक्षय कुमार ने जवानों के साथ वॉलीबॉल खेल भी खेला है। अक्षय कुमार भी लोगों के बीच काफी प्रसन्न दिखे।
सीबीएसई बोर्ड की बारहवीं की मार्कशीट तैयारी करने को लेकर बनी तेरह सदस्यीय समिति ने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट सौंपी है। सीबीएसई ने बताया कि दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं की प्री बोर्ड के रिजल्ट को बारहवीं के फाइनल रिजल्ट का आधार बनाया जाएगा। कोर्ट में बताया गया कि इकतीस जुलाई तक सीबीएसई बारहवीं की रिजल्ट घोषित कर दिए जाएंगे। जो बच्चे परिणाम से संतुष्ट नहीं होंगे उन्हें दोबारा परीक्षा देने का मौका दिया जाएगा। सीबीएसई ने कहा है कि दसवीं के पांच विषय में से तीन विषय के सबसे अच्छे मार्क को लिया जाएगा और ग्यारहवीं के पांच विषय का एवरेज लिया जाएगा और बारहवीं के प्री बोर्ड एग्जाम और प्रैक्टिकल का नंबर लिया जाएगा।
ये पट्टी बराबर सेंटर ये होगा, ये इसको
पलवल में पेट्रोल पंप पर बाइक सवार सात से आठ बदमाशों ने लूट की वारदात को अंजाम दिया।
ये वाली पट्टी जो है बराबर
विरोध करने पर पेट्रोल पंप कर्मचारी को गोली मार दी।
बराबर समझा?
बदमाशों ने पैसे नहीं देने पर पंप पर जमकर तोड़फोड़ की है।
इस इसकी भी इस वाले हिस्से की रोशनी बराबर होना चाहिए।
साठ हजार रुपए लूटकर बदमाश फरार हो गए।
हाँ, यहाँ से बराबर होना चाहिए वो
इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच साउथैम्पटन में टेस्ट क्रिकेट के इतिहास का सबसे बड़ा मुकाबला खेला जाएगा। पहली विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भारत और न्यूजीलैंड की टीमें आमने-सामने होंगी। करीब दो साल में लंबे सफर के बाद विराट कोहली की अगुवाई में टीम इंडिया और केन विलियमसन की कप्तानी में न्यूजीलैंड ने आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में फाइनल में जगह बनाई। भारत और न्यूजीलैंड के बीच अब तक उनसठ टेस्ट मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें भारत ने इक्कीस जीते हैं और उससे बारह मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा।